आपका बहुत स्वागत है आज की वीडियो मेरी एक रिवेस्टेड वीडियो है यह दिखे मैंने इस तरह का एक पोर्शन बना के रखा हुआ है ये जैकेट का, क्रोशिया की जैकेट का ये नैक बना के रखा है, कटिंगर के इसके, तो friends, आज मैंने इसके उपर कॉलर बनाना है, एक फ्रेंड ने पूछा है कि जैकेट पे कॉलर कैसे बनाना है, तो ये मैं आपको इसमें बताऊगी, यह दोनों साइट हमने बना ली हैं बैक साइट और फ्रेंट साइट यह हमने बटन पट्टे भी बना ली है दोनों साइट यह दिखे मैं थोड़ा सा आपको बस बना के दिखा रही हूँ यहां से पूरी जैकेट नहीं बनाई पूरी जैकेट की वीडियो मैंने पहले डाली है लेकिन उसमें राउंड नेक बना रखा है तो इसमें उनको कॉलर चाहिए तो मैं या कॉलर बना के दिखा रहे हैं यह दिखिए इस तरह से हमारी शेप आजाती है अबना है यहां यहां पर हमारा किया यहां यहां पर है तो हम यहां मार कर लगाना इसलिए जरूरी है हमारा कि हमने जो फंदे उठाने हैं यहां से यहां तक यहां से यहां तक बराबर होने चाहिए इसमें एक फंदा भी कम जादा नहीं होना चाहिए नहीं तो हुमारा कॉलर यह गला जो भी हम बनाते हें वह ठीक नहीं बनता वो एकशावड को जाता है अब फ्रेंट्स एक बात और जैसे हम गला बनाते हैं कोई भी तो यहां से हम बनाना स्टार्ट करतेते यहां से हम बनाना स्टार्ट करते , फ्रेंट साइड हमारी दरफोती है जब हम कॉलर बनाते हैं तो हमेशन यहां से बनाना स्टार्ट करेंगे इसका कारण मैं आपको बता देती हूं कि जिस साइड से हम फंदे उठाते हैं उस साइड से हमारा एकदम साफ बनता है और दूसरी साइड थोड़ा बहुत भागे या किनारी दिखाई देती है इसी वज़े से हम जब कॉलर बनाते हैं तो अंदर की तरफ से बनाना स्टार्ट करते हैं क्योंकि जब हमने कॉलर को ऐसे फोल्ड करना है तो यह वला पॉर्शन हमारा दिखाई देता है तो जब हम गला बनाते हैं, गले का बार्डर बनाते हैं, तो यहां से स्टार्ट करते हैं, ताकि जो हमारा फंदे उठाने वाली जगा से थोड़ा बहुत दिखाई देता है, वो अंदर रह जाता है, यही कारण है कि जब हम कॉलर बनाएंगे, तो हम यहां से स्टार्ट यह दिखिए, जो स्वेटर की उल्टी साइड है, वो अपनी तरफ रखके स्टार्ट करेंगे, ऐसे, यहां हम बटन पट्टी से हमने शुरू कर लेना है, यहां से दिखिए हमने, चार स्लाईगी हमारी पट्टी है, तो चार फंदे तो हमारे यहां दे आजाएंगे, चार फंदे जहां आजाएंगे, उसके बाद फ्रेंड समय आए, देखिए, बहुत नस्देग नहीं उठाने, और बहुत दूर भी नहीं लेके जाना, एक एक फंदा उठाते रहना है, ऐसे यह देखिए, जैसे हम गले के फंदे उठाते हैं, सेम उसी तरीके से हमने फंदे उठा लेने हैं, कर दो आएफ घ्रेंज़ कोई जाना, कर दो आएज हैं, आएगे लेता हैं, यहाईएं कि वाद भी नहीं एंज़ कोईएं भी नहीं बहुत दूर भी जिए दोर कोईपकी हमने, झाल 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 यह दिखिए यहां से यहां तक कितने फंदे हैं वो हम गेन लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारां, बारां, तेरां, चोदां, पंदरां, सोलां, सतरां, ठारां, उनिस, बीस, एक्टिस यह 21 फंदे हैं हमारे यहां से यहां तक यह देखिए यह बटन पट्टी से लेके यहां तक हमारे 21 फंदे हैं तो 21 ही हमने दूसरी तरफ रखने हैं इस तरफ का इस चीज़ का ध्यान रखना है अब हम यह मारकर निकाल देते हैं 21 फंदे याद रख लेते हैं कि 21 फंदे उठाए हैं हमने इस तरफ पिछली साइट का कोई इशू नहीं है फ्रेंड्स यहां आपके पास जितने फंदे हैं उठा लेजिए अगर आपको लगता है कि बहुत ही ज्यादा फंदे हैं पिछे तो उसमें बीच-बीच में काम कर सकते हैं बहुत चोड़ा नहीं होना चाहिए गला अगर आपको लगे कि बहुत जाता है तो आप उसको कर सकते हैं अपने हिसाब से फंदे उठा सकते हैं बीच में से वैसे लगबग जितने होते हैं सारे यह उठा लिए जाते हैं अगर आपका नीचे से आपने ठीक फंदे डाले हैं अगर पहुत ही कोई मोटा होता है तो उसके फंदे थोड़े जादा बच जाते हैं तो उसको गले के लिए कम कर लेते हैं बीच में जैसे हम यह फंदे उठा रहे हैं तो यहां से एक पीच में छोड़ देंगे एक एक जैसे भी आपका सेटिंग आएगा तो अब देखिए यह वाला मारकर है न यहां से हमने 21 फंदे उठाने हैं इसको बाद में निकल लेंगे बैक साइड में देख लेगते हैं हमारे कितने फंदे आए हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस ग्यारा पारा तेरा चोटा पंदरा सोला स्तार आटारा उननिस देस 20 फंदे फ्रेंड्स हमारे पीछे आए हैं अब देखिए किस यहां पर उठाने हैं हमने एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस क्यारां बारा ये दो, तीन, चार, बांचे, साथ, आठ, नो दस, ग्यारा, बारा, तीरा, चोटा, पंदरा, सोला, सुत्रा, अठारा, अथारा, 20 और 21 फंदे हमारे इस तरफ हैं और 21 तरह हैं पीछे हमारे 20 फंदे हैं यह दिखिए इस तरह से यह दिखिए आप फंदे उठा लिये हैं हमने सारे यह दिखिए दो चेन कर लिये हैं यहां पर हमने दो फंदे बना लेने हैं और बाकी हमारे सिंपल एक एक फंदा बना लेने यह दिखिए बना लेना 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 प्रेंट सब्सक्राइब कर रहा है, इसको भी निकाल देंगे, इसका भी कुछ कामने ये, यहां भी हमने लास्ट वाले स्टिच में दो बर बनाना है एक फंदा हमने स्टार्टिंग में बढ़ाया था यहां पर एक इतर बढ़ा दिया नेक्स्ट रोपे आगी हैं यहां भी ऐसे ही बनाना है हमने दो जेन कर लेंगे और उसके बाद इसमें दो स्टिच लगा लेंगे पहले वाले में बाकी पूरा रांड हमने ऐसे ही बना लेना है और लास्ट में फिर जाके हमने लास्ट वाले बंदे में दो बना लेने हैं इस तरह से हमारा यह बन जाएगा यहां से दिखिए यह इस रो में हमने स्टिच इस उठाए थे उसके बाद हमने एक दू तीन चार पांच रो बना ले हैं आप अपने प्रजेक्ट के और बड़ा भी बना सकते हैं जितना भी आपको लगे कितना चाहिए उस हिसाब से आप कॉलर बना सकते हैं यह दिक्ष तरह से कॉलर की शेफ आज आएगी और यह दिखिये अस तरह से आएगा कॉलर हमारा यह हमार 이 button button here यहां पे और यह स्वै कि सनistरे ओना अभी मैं आपको इसका एज भी बनाना सिखा देते हूँ यहां से इसको तोड़ देते हैं थ्रट को हम तो यह देखिए यह पट्टी छोड़ के यहां से हम स्टार्ट करेंगे पट्टी को हमने छोड़ देना है उसके बाद एस बनाना शुरू करते हैं यहां दो चेन कर लिए हैं सेम पोस्ट पे दो स्टिच लगा लिए हैं और देखिए यह इस तरह से टक कर लेंगे इसको दो चेन कर लिएंगे दो बार सेम पोस्ट पे आएंगे और यह दिखिए जहां हमारा स्टिच खत्म हो रहे हैं महीं प्यांगे दो दो चैन, जहां, सेम पोस्ट पे तो स्टिच, यहां जाएंगे, दो चैन कर लेंगे, यहां देखिए, दो स्टिच छोड़ेंगे तो तीसरे में चल ले जाएंगे, पूरह हम इससे तरह से बना लेंगे, दो स्टिच छोड़ेंगे तीसरे में टक कर लेंगे इसको, पूरा एज हम इससी तरह से बना लेंगे, यह दिखिए फ्रेंज, यह कॉलर बनके तयार है, अब आप बना के दिखिए, इस तरह से इसका एज भी बना दिया है, अब आप बना के दिखिए, और फीडबेक मुझे जरूर देजिए, झाले हमलाई है, तरह से लेड़ी, थाख था विपलशनी, ज्याहीब यहिंहाष है प्रेंगे, अज़े को भी हैंगे, यह कॉलर थाए्धट बना ले, भीजिए यहिंए लेड़ी है, अबना से लेंगे, एंगे बना देलाएवेशनी, देल के ले तेले हैंगे बना से चाही